हेलो फ्रेंट से मता जी कैसे हैं आप लोग आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगी तो आज चेत्र माह का नवरात्री पहला नवरात्री आज आज से चेत्र माह की नवरात्री शुरू हो चुकी है और आज नवरात्री का पहला दिन यानि शैल पुत्री का दिन है तो इस दिन माशैल पुत्री का पूजन किया जाता है के ते हैं कि नवरात्री के पूरे नौ दिन मता नो मताओं का अलग-अलग से पूजा किया जाता है तो आज उसी पे छूटी सी कहानी मैं आपको सुनाती है एक बार आपने शायद सुनी हो यह कहानी पापा दादा नानू किसी के मुझे से ये कहानी सुनी तिकिन मैं इसको मुझे जैसे आते हैं मैं अब बहुत आती है एक बाए प्रजापती दक्ष ने एक बहुत बड़ा यग्य किया उन्होंने उसमें सारे देवी देवताओं को अमंत्रित किया सब लोग आए सब को बोला क उनकी पुत्री सती जी ने ये बास सुनी तो उनका बड़ा मन हुआ कि मैं भी जाओं मुझे भी जाना है अपने पिता के वहां कि वहां पर यग्य हो रहा है और मैं ना जाओं इसा होता है कि अगर हमारे पापा के हाँ या हमारे माईके में कुछ पढ़ता है और हमें ना ब हम इतने साल तक वहां रहें और वहां इतने साल तक रहें वहां मेरे माबाप मेरे भाई बेहन सब हैं तो बस उनका भी वही मन हुआ कि मैं वहां जाओं और वहां सबसे मिलूं तो उन्होंने शंका जी से कहा कि मुझे जाने दूज़े तो वह लेकि रेको सती आपके पिताजी ने सबको निमंत्रन भेजा है इस यग्य का लग जितने भी देवी देवता हैं सबको भेजा है निमंत्रन नों ने और भेजने के साथ साथ उन्होंने ये भी कहा है कि आकर अपना यग्य का भाग ले पता नहीं क्यों आपके पिता जी शायद मुझे नाराज है या हमसे नाराज है तो उन्होंने हमें निमंतरण नहीं भीचाए तो बिना निमंतरण मिले आप किसी के आहां नहीं जा सकते हैं नहीं जाना चाहिए किसी के आहां तो सती ने कहा वह किसी नहीं है में नियदा ही तो वहां जाना मेरा फर्ज बनता है तो। वह गोले कि नहीं मत जाओ बीना निमंतरज जाना मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा है, उन्होंने कहा हूं, लेकिन सती कना प्रवल आगरा करने से मानगे शर्ड़ां मान ग। और वो चली गए वहां पहुची उन्होंने देखा कि उनकी जितने मेमान थे उनकी बेहने सब उनसे दरूरार कर रहे हैं और प्रेम से आदर से कोई उनसे बात ही नहीं कर रहा हैं उनकी बेहने जो की सगी बेहने उनसे प्यार से बात नहीं कर रहे हैं उनको इज़त नहीं दे जलत तरीके से बात कर रही हैं उन से और उपहास के भाव से उनको देख रही हैं, उनसे बात कर रही हैं, तो उनके परियनों का, कह इस बिव्यार से उनका मन बहुत दुखी हुआ, ये देखकर सती का हिर्दे अतिक गलानी और क्लोग से भर गया, तो उन्होंने सोचा कि संकर जी की बात ना मान कर अपने पती की बात ना मान कर यहां आकर मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी है और वे अपने पती का इस तरीके से अपमान सेह नहीं सकी कोई भी नहीं सकता कि आपके माहिके में आपके पती का अपमान हो तो मन को मतर इतना कोधाया उन्होंने उसी छणोंगे उन्हों ने वह रूप त्यागने का दंश्च्चा कर लिए मैं उन्होंने अपने उस रूप को तक्षणवही योगनी योगनी त्वारा बस्त कर दिया जला कर भसल कर दिया जब उन्होंने जला कर भसल करती है तो बाहां पैटे सब लोग देखने अपहरी ही क्या करते है यह बात किसी तरह कि पास पहुंचे अब संकर जी का तो विक्रा रुब जानते ही है ये सब लोग आप संकर जी को आया कुरूद बस उन्होंने अपने गणों को भीजा और भीज करका तहस नहस कर दो और उनके गण आये उस यग्ड का बिद्वांश कर दिया मसलब उस यग्ड में ऐसा कुछ नहीं छोड़ा जिससे वो यग्ड कर सके और यह सब करने के बाद जब यह सब हो गया और माता सती जल गए तो उन्होंने जब दूसरा जनम लिया तो उन्होंने अपना दूसरा जनम शैल राच हिमाले की घर में लिया और शैल पुत्री के नाम से विख्यात हुई तो मतलब आज का जो दिन है वो पर्थम शैल पुत्री का दिन है तो आज के दिन मतलब पर्थम शैल पुत्री माता का ही पूजा किया जाता है और उनकी ही अराधना की जाती है मा शैल पुत्री पर्वत राज हिमाले की पुत्री हैं और इसलिए उन्हें पार्वती और हेमावती भी कहा जाता है के नाम से भी जाना जाता है तो आज का दिन माता शैल पुत्री के नाम पर है इसी के साथ मैं आप से विदा लेती हूँ कल फिर मा आज पर्थम शैल पुत्री कल दुद्य ब्रह्मा चारणे कल में दुद्य ब्रह्मा चारणे की एक कहानी लेकर आपके समक्ष पुना आउंगी तब तक के लिए आप प्लीज मुझे आग्या दीजे मैं चल दी हूँ और क्रिपा करके आप मेरी वीडियो को जरूर से जरूर देखें और सब्सक्राइब करें लाइक करें बेल आइकन को जरूर से जरूर ब्रेस करें ताकि मेरी अगली वीडियो आप तक पहुंसके तक के लिए जय माता दी आप सब हमेशा खुछ रहें